Hello everyone, welcome to my channel CAIIB WITH ASHOK। Friends, आज हम डिजिटल बैंकिंग के MODULE D में chapter नंबर 9 का पार्ट 6 करेंगे। तो ये चैप्टर फ्रेंड्स आपका पेमेंट सिस्टम के बारे में और काफ़ी सारा भीम, यूपीआई है ना, और आईएमपीएस, ये सब चीज़ें हमने पढ़ रखी हैं। इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं एबीपीएस और एईपीएस के बारे में। तो एबीपीएस क्या होता है? आधार पेमेंट ब्रिज सिस्टम, और एईपीएस होता है आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम। तो एबीपीएस जो होता है फ्रेंड्स आपका आधार पेमेंट ब्रिज सिस्टम, इसमें क्या होता है, जो एलपीजी वगैरह जो गैस पर सब्सिडी वगैरह होती है, गवर्नमेंट कोई सब्सिडी भेजना चाहती है तो उसको भेजने के लिए एबीपीएस का यूज किया जाता है। और आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम क्या होता है कि आप किसी भी, अ, सीएससी जो बोलते हैं, है ना, कॉमन सर्विस सेंटर वगैरह जो होते हैं, वहाँ जा कर के अगर अपना अंगूठा लगाएँ या कोई भी फिंगर लगा करके आप अगर पैसे विड्रॉ कर पाएँ तो वही होता है friends Aadhaar enabled payment system. ठीक, तो इन्हीं दोनों के बारे में पढ़ना है फ्रेंड्स, आइए शुरू करेंगे। तो सबसे पहले देखेंगे friends Aadhaar payment bridge system के बारे में, एबीपीएस के बारे में। तो एबीपीएस क्या होता है? Used by an institution for disbursement of subsidies government benefit to large number of beneficiary. तो इसका यूज किया जाता है इस इंस्टीट्यूशन के द्वारा, किस काम में आता है? डिसबर्समेंट करना चाहते हैं, अगर आप बांटना चाहते हैं गवर्नमेंट की सब्सिडी को या गवर्नमेंट का कोई बेनिफिट है उसको बहुत सारे बेनिफिशरी के खातों में डालना चाहते हैं। जैसे कोविड के टाइम में जो मोदी गवर्नमेंट ने हर, अ, जो भी लोग थे उनको 500 रुपये उनके खाते में जो डाले थे, तो उस काम को करने के लिए लार्ज नंबर ऑफ बेनिफिशरी, जैसे 2 करोड़ 4 करोड़ कस्टमर के खाते में पैसे अगर डालने हैं तो उस केस में गवर्नमेंट की सब्सिडी अगर, अगर है तो एबीपीएस का यूज किया जाता है, आधार पेमेंट ब्रिज सिस्टम का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, इसमें क्या होता है, सिंगल डेबिट किया जाता है स्पॉन्सर बैंक से। स्पॉन्सर बैंक कौन सा होता है? जिसके खाते से पैसा निकलेगा, है ना। और मल्टीपल क्रेडिट किया जाता है different different destination bank account. जहाँ पैसा पहुँचता है उसे डेस्टिनेशन बैंक कहते हैं, जहाँ से पैसा जाता है या निकल, निकलता है उसे स्पॉन्सर बैंक कहते हैं। जैसे अगर पीएनबी के खाते से पैसा निकल रहा है और एसबीआई के खाते में पैसा जा रहा है तो पीएनबी के खाते से 500 रुपये डेबिट हुए अगर मान लीजिए, तो पीएनबी अकाउंट, अ, पीएनबी को हम स्पॉन्सर बैंक कहेंगे। और एसबीआई के खाते में पैसे क्रेडिट हो रहे हैं, पैसा पहुंच रहा है, तो एसबीआई को हम डेस्टिनेशन बैंक कहेंगे। एसबीआई वो डेस्टिनेशन है जहां पर पैसे को पहुंचना था। ठीक है, तो स्पॉन्सर बैंक से एक डेबिट होता है, सिंगल डेबिट। जैसे मान लीजिए 300 करोड़ रुपए डेबिट हो गए, है ना, स्पॉन्सर बैंक के खाते से 300 करोड़, करोड़ रुपए डेबिट हो गए, उसके बाद में वो 3 लाख, अ, कस्टमर के अकाउंट्स में जा करके, अ, एक एक हज़ार या जो भी पैसा बनता है उतना उनके खाते में क्रेडिट होता है। इसका एग्जाम्पल होता है एलपीजी सब्सिडी, पेंशन, मनरेगा की पेमेंट, है ना। और मैंने आपको कोविड वगैरह में जो बताया वो सारी चीज़ें इसके थ्रू की जाती हैं। This is mostly for government use to disburse benefit and subsidy. तो ये ज़्यादातर जो है गवर्नमेंट, अ, के यूज में आता है। और इसमें देखिए एकदम वही N A C H credit वाला कॉन्सेप्ट होता है कि एक, एक खाते को जो है डेबिट करते हैं और मल्टीपल खाते को क्रेडिट करते हैं, ठीक है। तो एकदम यही है Aadhaar enabled bridge, sorry Aadhaar payment bridge system A P B S, okay, ये हो गया। अब देखिए जो क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में वो ये पूछा गया था कि एलपीजी सब्सिडी को किस तरीके से जो है, अ, कस्टमर के खाते में पहुंचाया जाता है, बेनिफिशियरी खाते में पहुंचाया जाता है। तो काफ़ी सारे लोग ये कन्फ्यूजन रखते हैं और गलत करते हैं। उन्हें लगता है कि आधार ए ई पी एस के थ्रू होता है, Aadhaar enabled payment system Aadhaar के थ्रू लिंक होता है और उससे पहुंच जाता है। ऐसा नहीं है। ये जो पैसा पहुंचता है फ्रेंड्स वो आपका ए पी बी एस के थ्रू पहुंचता है, आधार पेमेंट ब्रिज सिस्टम के थ्रू पहुंचता है। ध्यान रखेंगे, एल पी जी सब्सिडी हो गई, पेंशन का डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, मनरेगा की पेमेंट हो गई, है ना। ये सारी चीज़ें जो है कहाँ किसके थ्रू होती हैं friends, Aadhaar payment bridge system के थ्रू होती हैं। अगर बहुत सारे multiple large number of beneficiary को आपको गवर्नमेंट की सब्सिडी पहुंचानी है तो उसके लिए आप ए पी बी एस का यूज करेंगे। स्पॉन्सर बैंक का एक डेबिट किया जाता है, एक बार डेबिट किया जाता है स्पॉन्सर बैंक को और डेस्टिनेशन बैंक के मल्टीपल अकाउंट्स में क्रेडिट कर दिया जाता है पैसे को, ठीक है। ये हो गया, स्पॉन्सर बैंक में एक डेबिट लगा, यहाँ से एक बार डेबिट किया गया और मल्टीपल खातों में क्रेडिट कर दिया। क्रेडिट करने मतलब पैसा पहुँच जाना होता है। जैसे हमारे खाते में एक एग्जांपल अपने बैंक में सैलरी का ही ले लीजिए, सैलरी में एक अकाउंट डेबिट होता होगा और सभी एम्प्लॉय जैसे एक लाख या दस हज़ार पंद्रह हज़ार जो भी एम्प्लॉय उन सबके खाते में पैसा क्रेडिट हो जाता है। तो वो भी एक एग्जाम्पल होगा। वो मतलब हम वहाँ पर आधार पेमेंट ब्रिज सिस्टम का यूज नहीं कर रहे हैं, लेकिन एक एग्जाम्पल है कि ए बी बी एस क्या चीज़ होती है, ठीक है। उसके बाद में अब दूसरा टॉपिक उठाएंगे friends, Aadhaar enabled payment system के बारे में। तो इनको छोटे-छोटे पार्ट्स में हम पढ़ेंगे। आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम का मैंने आपको बताया कि आप किसी भी शॉप पर जाते हैं, वहाँ बायोमेट्रिक, अ, पर बायोमेट्रिक डिवाइस जो होती है उस पर अपना थंब वगैरह रखते हैं और वो रीड करता है, आपका अकाउंट सीधे खुल जाता है और उसमें जितना पैसा विड्रॉ करना चाहते हैं विड्रॉ कर सकते हैं। तो वो जो है आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम वही है। तो ये कैसे कैसे आगे बढ़ा है, क्या क्या चीज़ें इसमें इन्वॉल्व हैं, क्या क्या सर्विसेज अवेलेबल हैं, सारी बातें यहाँ पर करनी है हमको। तो सबसे पहले U I D A I जो था उसको जनवरी 2009 में प्लानिंग कमीशन ने बनाया। किसको? U I D A I, इसका फुल फॉर्म है unique identification authority of India. तो U I D A I को इस्टेब्लिश किया गया था, है ना, प्लानिंग कमीशन के द्वारा जनवरी 2009 में। इनका पर्पज़ क्या था U I D A I को जनरेट मतलब बनाने का? To generate and assign unique I D number to resident. जितने भी भारतीय निवासी हैं, भारत के रेजिडेंट हैं, उनको एक यूनिक I D देना, जो आधार नंबर हर एक व्यक्ति को अलाट हुआ है उसी के काम के लिए यू I D को बनाया गया था। Define uses and applicability of U I D for delivery of various services. और साथ ही साथ इनको ये भी डिफाइन करना था कि कहाँ कहाँ पर यू I D को जो है यूज किया जा सकेगा सर्विसेज को अवेल करने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले क्या हुआ, ए ई पी एस के लिए आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम का कॉन्सेप्ट तब आया जब जो है प्लानिंग कमीशन ने जनवरी 2009 में पहले यूआईडी का कॉन्सेप्ट लाया, unique identification authority of India बनी और उसने आधार नंबर लेकर के आया, Aadhaar number unique ID number हो गया आपका। और जब ये आधार नंबर बन करके आया तब जा करके ये आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम का कॉन्सेप्ट आया। इसके लिए आपको इनरोलमेंट करने की ज़रूरत होती है। इनरोलमेंट वन टाइम एक्टिविटी होती है, एक बार अपना आधार कार्ड बनवा लीजिए, है ना, ताकि आपकी यूनिकनेस, आपका एक पर्टिकुलर आधार नंबर आपको अलॉट हो जाए। Enrolment involve capture of biometric that can be basis of identity of person. तो इनरोलमेंट करने में क्या होता है कि कैप्चर किया जाता है बायोमेट्रिक, किसी भी पर्सन का बायोमेट्रिक कैप्चर किया जाता है जो कि उस पर्सन की पहचान होती है, उसकी आइडेंटिटी होती है। ऑनलाइन, फिर तीसरा स्टेप आता है ऑनलाइन ऑथेंटिकेशन का। इसमें जब भी आप कोई सर्विस की डिलीवरी लेते हैं, जैसे अभी आजकल राशन भी अगर आप लेने जाते हैं तो वहाँ पर भी जो है बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन किया जा रहा है। आपको अपने फिंगर्स लगाने होते हैं उस बायोमेट्रिक डिवाइस पर, फिर वो रीड करता है और अगर सब कुछ ठीक रहता है, वेरीफाई हो जाता है तो आपको वो राशन दे दिया जाता है। ठीक है, तो ये हो गया तीन चीज़ें यहाँ पर मतलब कुल मिला करके हुई। जो है सबसे पहले यूआईडी को बनाया गया, unique identification authority of India को प्लानिंग कमीशन द्वारा जनवरी 2009 में इस्टेब्लिश किया गया। इसका काम क्या था, हर एक व्यक्ति को आधार नंबर अलॉट करना, यूनिक आईडी नंबर अलॉट करना, और साथ ही साथ में किन किन सर्विसेज की डिलीवरी के लिए हम यूआईडी को यूज कर सकते हैं, किन को नहीं यूज कर सकते हैं, उसके लिए you definition देना एक तरीके से। इसके लिए हमें इनरोलमेंट करने की जरूरत है। ये एक बार की एक्टिविटी, वन टाइम एक्टिविटी है, ताकि आपकी यूनिकनेस को इस्टेब्लिश किया जा सके। इसके लिए क्या करता है, आपके बायोमेट्रिक डिटेल को कैप्चर किया जाता है और यही आपकी पहचान बनती है। ठीक है, फिर एक आपको आधार नंबर अलॉट कर दिया जाता है। और जब आप कोई किसी भी सर्विस की डिलीवरी लेते हैं, जैसे आ, मैंने आपको बताया राशन की दुकान पर हो गया, या फिर किसी कियोस्क पर जाते हैं, वहाँ पर अगर बीसी एजेंट के पास जाते हैं और उससे पैसे निकलवाते हैं, तो उन सभी जगहों पर ऑनलाइन ऑथेंटिकेशन भी हो जाता है। अब अगला छोटा सा सब टॉपिक है, आधार का रिलेवेंस क्या है। यहाँ पर आधार क्या है, क्यों है, मतलब इसका फ़ायदा क्या है एक तरीके से। तो ये provide and formal identity to access government services या गवर्नमेंट बेनिफिट। ठीक है, तो ये एक फॉर्मल आइडेंटिटी, एक पहचान है जिसकी सहायता से आप डिफरेंट डिफरेंट सर्विसेज को और गवर्नमेंट के बेनिफिट को एक्सेस कर सकते हैं। ओके, यानी अगर आपके पास आधार है तो बहुत सारी सर्विसेज हैं जो आपको मिल सकती हैं, अगर नहीं है तो नहीं मिल सकती हैं। Streamlines and standardize government expenditure side referencing of beneficiary to help a unified workflow for government payment to flow to people through bank. तो देखिए यहाँ पर क्या है कि जो एक था नहीं, जैसे कहते हैं कि गवर्नमेंट से सौ रुपये निकलते थे तो वो पहुँचते पहुँचते आम जनता तक पंद्रह रुपये बचते थे, है ना, बाकी का एट्टी फाइव रुपये रास्ते में लॉस हो जाता था, खा लिया जाता था, जो भी है एक्स वाई जेड। ठीक है, लेकिन अभी क्या है कि ये आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम आने की वजह से यदि गवर्नमेंट सौ रुपये भेजना चाहती है तो वो सौ रुपये ही बेनिफिशरी के खाते में पहुँचते हैं, तो यही बेनिफिट हुआ है। ये बात अलग की है कि इसमें भी लोगों ने बाईपास तरीके ढूंढ रखे हैं, लेकिन फिर भी हम यही मानकर चलेंगे कि सौ रुपये भेजे जाते हैं और सौ रुपये वहाँ पर पहुँचने लगे हैं। तो ये सबसे बड़ा बेनिफिट हुआ कि ताकि लोगों को जो है पेमेंट जो है बैंक के थ्रू आसानी से पहुँचाई जा सके। ठीक है, तो हमने फ्रेंड्स यहाँ पर देख लिया आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम के बारे में आपने देखा कि पहले U I D A I unique identification authority of India के इस्टेब्लिशमेंट किया गया 2009 में प्लानिंग कमीशन द्वारा। इसका काम था हर एक व्यक्ति को एक यूनिक आईडी प्रोवाइड करना, ठीक है। इसके बाद में इसमें इनरोलमेंट करना जरूरी था, वन टाइम एक्टिविटी है, आपकी बायोमेट्रिक कैप्चर कर लिए जाते हैं, आपके हाथों पैरों के निशान, आपकी रेटिना वगैरह के स्कैन कर लिया जाता है और वही आपकी पहचान बनती है। किसी भी सर्विस की डिलीवरी के समय इसको ऑनलाइन ऑथेंटिकेट किया जा सकता है। आधार के रिलेवेंस की हमने बात की तो ये एक फॉर्मल आइडेंटिटी है जिसके थ्रू आप जो है बहुत सारी सर्विसेज और गवर्नमेंट के बेनिफिट को एक्सेस कर सकते हैं। इसमें क्या होता है कि गवर्नमेंट जो भी पैसा आम जनता तक भेजना चाहती है उसको जो है बैंकों के थ्रू आसानी से भेज सकती है, ये बेनिफिट हुआ। अब आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम जो ए ई पी एस है is a bank led model which allow online financial inclusion transaction, ठीक है। ध्यान दीजिएगा यहाँ जो वर्ड यूज हो रहा है आधार, ये देखिए फाइनेंशियल इंक्लूजन का मतलब होता है ऐसे तबके को जो है बैंकिंग सुविधाएँ उपलब्ध कराना जिनके पास बैंकिंग सुविधाएँ नहीं हैं। तो आधार इनेबल्ड जो ए ई पी एस है ये एक बैंक लेड मॉडल है which allows online financial inclusion transaction at micro A T M through the V C business correspondent of any bank using Aadhaar authentication. तो आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम जो होता है उसमें क्या होता है, आप ऑनलाइन फाइनेंशियल इंक्लूजन की ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। किस किस मशीन का यूज होता है यहाँ पर, माइक्रो एटीएम का। माइक्रो एटीएम एक ऐसी डिवाइस होती है, छोटे सा जैसे पॉस मशीन होती है उसी की जैसी डिवाइस होती है, जिसको कौन लेकर चलता है, बीसी बैंकों के बिजनेस करस्पॉन्डेंट जो बीसी एजेंट होते हैं वो लेकर के चलते हैं। किसको, माइक्रो एटीएम्स को लेकर के चलते हैं। इस पर आप अपनी फिंगर वगैरह लगा करके आधार ऑथेंटिकेशन कर सकते हैं और आप पेमेंट रिसीव कर सकते हैं, फंड ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। This system is designated to handle both on us and off us request seamlessly in an effective way by enabling authentication gateway for all Aadhaar linked card holders, ठीक है। अब देखिए अकाउंट होल्डर्स, तो इसमें क्या है कि दोनों तरीके की जो है ट्रांजैक्शंस, ऑन अस ट्रांजैक्शन हो या ऑफ अस ट्रांजैक्शन हो, दोनों तरीके के ट्रांजैक्शन को हैंडल किया जा सकता है। अब ऑन अस ट्रांजैक्शन क्या होती है, मैंने आपको समझाया था। देखिए अगर एस बी आई का ए टी एम कार्ड है आप, आपके पास में, मान लीजिए A T M, A T M card मतलब डेबिट कार्ड आपके पास में मान लेते हैं, एस बी आई का है, और जो ए टी एम मशीन लगी हुई है फ्रेंड्स वो भी एस बी आई की अगर है तो उसे हम ऑन अस ट्रांजैक्शन कहते हैं। क्या बोलते हैं, ऑन अस, यानी डेबिट कार्ड भी एस बी आई का है और ए टी एम मशीन भी एस बी आई की है, यानी दोनों सेम बैंक के अगर हैं तो उन्हें ऑन अस ट्रांजैक्शन बोलेंगे। अगर ऐसा नहीं है तो उसे ऑफ अस ट्रांजैक्शन बोलेंगे। अब अगर डेबिट कार्ड मान लीजिए एस बी आई का है लेकिन जो ए टी एम लगा हुआ है वो केनरा बैंक का है अगर, तो ये जो है आपका ऑफ अस ट्रांजैक्शन हो जाएगी, है ना। तो ऑन अस ट्रांजैक्शन और ऑफ अस दोनों तरीके के ट्रांजैक्शंस को आसानी से हैंडल कर सकता है, क्योंकि यहाँ पर आधार ऑथेंटिकेशन गेटवे जो है वो इनेबल रहता है सभी आधार लिंक्ड अकाउंट होल्डर, जिनके खातों में आधार लिंक है उन सभी की पहचान जो है ए ई पी एस में की जा सकती है। ओके, ये हो गया।
तो हमने देखा यहाँ पर कि ए ई पी एस जो होता है friends, Aadhaar enabled payment system जो होता है, उसमें क्या होता है कि आप फाइनेंशियल इंक्लूजन की जो ट्रांजेक्शन होती हैं उनको माइक्रो एटीएम पर कर सकते हैं। माइक्रो एटीएम कौन लेकर के चलता है, बीसी जो होते हैं एजेंट, बिजनेस करस्पॉन्डेंट जो एजेंट्स होते हैं वो माइक्रो एटीएम का यूज करते हैं और उसको यूज करके आधार ऑथेंटिकेशन के थ्रू आप जो है ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। इसमें दोनों तरीके की ट्रांजैक्शन, चाहे ऑन अस ट्रांजैक्शन हो चाहे ऑफ अस ट्रांजैक्शन हो, उनको किया जा सकता है, क्योंकि जितने भी आधार लिंक्ड अकाउंट होल्डर्स हैं उनके खातों को आधार ऑथेंटिकेशन गेटवे के थ्रू एक्सेस किया जा सकता है। अब अगला टॉपिक है यहाँ पर कि A E P S, Aadhaar enabled payment system जो है उसमें कौन-कौन सी सर्विसेज आती हैं। तो आप बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं, कैश विड्रॉल कर सकते हैं, आप अपने खाते में कैश डिपॉजिट भी कर सकते हैं, Aadhaar to Aadhaar fund transfer भी अलाउड होता है, मिनी स्टेटमेंट भी निकाल सकते हैं और बी डी टी भी होता है, बेस्ट फिंगर डिटेक्शन भी होता है, मिनी स्टेटमेंट भी निकाल सकते हैं। तो ये कुछ सर्विसेज हैं फ्रेंड जो कि Aadhaar enabled payment system A E P S, A E P S पर जो सर्विसेज ऑफर की जाती हैं वो हैं, आप बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं, मिनी स्टेटमेंट भी निकाल सकते हैं, कैश विड्रॉ किया जा सकता है, कैश खाते में डिपॉजिट किया जा सकता है, Aadhaar to Aadhaar fund transfer भी हो सकता है, बेस्ट फिंगर डिटेक्शन भी किया जा सकता है। अब इसमें सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी, इसे छोड़ करके बेस्ट फिंगर फिंगर डिटेक्शन क्या होता है, मिनी स्टेटमेंट भी निकाल सकते हैं। तो आइए थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि what is V F D, है ना, बेस्ट फिंगर डिटेक्शन क्या होता है। तो बी एफ डी होता है friend best finger detection. The best finger of a resident is the one that has the highest probability of matching. A resident can possess one or more best fingers which can be detected during the best finger detection process. ठीक है, तो बेस्ट फिंगर डिटेक्शन का मतलब होता है कि आपके हाथ में मान लीजिए दस उंगलियां हैं, तो उन दस दसों उंगलियों में से कौन सी उंगली है जो अगर आप बायोमेट्रिक डिवाइस पर लगाएं तो वो मैच कर जाए, उसकी सबसे ज़्यादा प्रोबेबिलिटी हो, उसी को बेस्ट फिंगर डिटेक्शन कहते हैं। अब आपके हाथ में दस में से कोई एक उंगली भी हो सकती है जो बेस्ट फिंगर डिटेक्शन में काम आ सकती है, या फिर कई उंगलियां हो सकती हैं जो कि बेस्ट फिंगर डिटेक्शन में काम आ सकती है। मतलब ऐसा है कि <clears throat> ये काम कहाँ आता है, जब एक सर्टेन एज के बाद क्या होता है कि आपके हाथ की जो ये जो उंगलियों के रेखाएं हैं, निशान हैं फ्रेंड्स, ये धीरे-धीरे मिटने लगते हैं, कमज़ोर पड़ जाते हैं। तो उसकी वजह से क्या होता है कि अगर आपने देखा होगा कि अगर बीसी एजेंट्स के थ्रू कभी सुना होगा कि जो साठ या साठ साल से ऊपर के लोग होते हैं उनकी वो फिंगर कैप मतलब मैच ही नहीं हो पाती, चाहे जितना जो है कोशिश कर लें लेकिन वो मैचिंग नहीं होती है। तो उसी चीज़ के लिए ये वेस्ट, वेस्ट फिंगर डिटेक्शन का कॉन्सेप्ट लाया गया है कि ऐसी कोई ना कोई फिंगर होगी जो जिसके मैच होने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा होगी। दस उंगलियों में से हो सकता है एक उंगली ऐसी है जिसके मतलब जो नब्बे परसेंट हमेशा मैच कर जाती है, बाकी उंगलियों को अगर हम लगाते हैं थोड़ा एरर के चांसेज रहते हैं। तो वही है फ्रेंड्स बेस्ट फिंगर डिटेक्शन। ठीक है, तो ये हो गया फ्रेंड्स, हमने देख लिया कि कौन-कौन सी सर्विसेज हैं। मिनी स्टेटमेंट हो गया, बैलेंस इंक्वायरी हो गई, मिनी स्टेटमेंट हो गया, कैश जमा करिए, कैश निकालिए, आधार से आधार फंड का ट्रांसफ़र करवा दीजिए, बेस्ट फिंगर डिटेक्शन भी आता है, मिनी स्टेटमेंट आता है, ये सारी चीज़ें जो है आपका सर्विसेज हैं जो कि आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम में ऑफर की जाती हैं। अब बात करेंगे आधार ऑथेंटिकेशन क्या होता है। आधार ऑथेंटिकेशन का मतलब होता है फ्रेंड्स कि आपका आधार मैच कर रहा है या नहीं कर पा रहा है। अगर मैच हो रहा है तो उसी को ही आधार ऑथेंटिकेशन कहते हैं। जैसे मैंने अगर अपनी, अपना थंब लगाया है बायोमेट्रिक डिवाइस पर तो मैच होकर के मेरा ही नाम आना चाहिए, मेरी डिटेल्स आनी चाहिए, तो उसे ही हम आधार ऑथेंटिकेशन कहेंगे। अगर नहीं हो पा रहा है, मैच हो नहीं हो पा रहा है, मेरे फिंगर्स रीड नहीं हो पा रहे हैं, तो उसे आधार ऑथेंटिकेशन फेल कहेंगे, है ना। तो Aadhaar authentication is a process where आपका Aadhaar number along with other attributes, biometric आपका डेमोग्राफिक डिटेल या OTP is submitted to U U I D A I central identities data repository for verification. तो इसमें क्या होता है, आधार ऑथेंटिकेशन प्रोसेस में क्या होता है, आपका आधार नंबर उसके साथ साथ एक कोई और एट्रीब्यूट, चाहे आपका फिंगर वगैरह से बायोमेट्रिक लिया जाए, चाहे ओटीपी वगैरह लिया जाए, इसको सबमिट किया जाता है किसमें, C I D R. C I D R क्या होता है, सेंट्रल आइडेंटिटीज डेटा रिपोजिटरी। ये U I D A I द्वारा हैंडल किया जाता है वेरिफिकेशन के लिए। फिर क्या करेगा, सी I D R जो है central identities data repository verify करता है कि जो डेटा आपने सबमिट किया है, अपना आधार नंबर प्लस जो है आपका ओ टी पी या आधार नंबर प्लस आपने जो बायोमेट्रिक लगाया है, वो जो सी I D R में डेटा पहले से स्टोर है। जब आपका पहली बार आधार का डेटा कैप्चर होता है तो ये डेटा यहाँ सी I D R में स्टोर कर दिया जाता है। अब वहाँ से ये मैचिंग हो रही है कि सी I D R में जो डेटा स्टोर्ड है, सेंट्रल आइडेंटिटी डेटा रिपोजिटरी में जो डेटा स्टोर है वो आपके डेटा से मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है। सी I D R क्या करेगा, वहाँ से रिस्पांस के तौर पर यस या नो भेजेगा। अगर मैच होगा तो यस रिटर्न कर देगा, अगर मैच नहीं होगा तो नो रिटर्न कर देगा। No personal identity information return as part of response. इसमें जब आप डेटा सबमिट करते हो तो रिस्पांस के तौर पर कोई पर्सनल डेटा आपका लौट कर नहीं आता है, सिर्फ यस या नो रिटर्न होकर के आता है। ये प्राइवेसी के पर्पज से ऐसा किया गया है, ठीक है फ्रेंड। तो आधार ऑथेंटिकेशन वो प्रोसेस है जिसमें आप क्या करते हो, अपना आधार नंबर उसके साथ में साथ साथ अपना ओटीपी या अपना आधार नंबर उसके साथ अपनी बायोमेट्रिक जो है थंब वगैरह लगाते हैं, ठीक है। ये सारा डेटा सबमिट किया जाता है U I D A I के सी I D R को for verification. C I D R क्या है, central identities data repository. C I D R इसे वेरीफाई करता है जो आपने डेटा सबमिट किया है उसको, और उसके पास जो डेटा पहले से अवेलेबल है उसको मैच करता है। अगर मैच हो जाता है तो रिस्पांस यस आ जाता है, अगर मैच नहीं होता तो रिस्पांस में नो रिटर्न हो जाता है और कोई भी पर्सनल आइडेंटिफिकेशन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन वापस लौट कर रिस्पांस में नहीं आती है, सिर्फ यस या नो ही रिटर्न होकर के आता है। यहाँ पर अभी एक फ्लो चार्ट टाइप का दिया हुआ है, थोड़ा सा देख लेते हैं। कई सारी टर्म्स यहाँ पर यूज होंगे। आधार होल्डर वह व्यक्ति जिस जो रेजिडेंट है, जिसका आधार बना हुआ है उसे आधार होल्डर कहते हैं। ऑथेंटिकेशन डिवाइस क्या होती है, ऐसी डिवाइस फ्रेंड्स जो कि जैसे मैंने आपको बताया बायोमेट्रिक डिवाइस, जब हम अपने सीबीएस में लॉगिन करते हैं तो वहाँ पर हम एक बायोमेट्रिक डिवाइस यूज करते हैं, तो वही वै, वैसी डिवाइस को फ्रेंड्स हम ऑथेंटिकेशन डिवाइस कहेंगे। Authentication user agency, agency that uses Aadhaar authentication to enable its services. तो ए U A authentication user agency. अगर आपको पिक्चर सही ना दिख रही हो तो बुक में भी रेफर किया जा सकता है, ठीक है। तो आधार यूजर एजेंसी जो होती है फ्रेंड, वो ऐसी एजेंसी जो कि आधार ऑथेंटिकेशन का यूज करती है अपने सर्विसेज को इनेबल करने के लिए। नॉर्मली ये बैंक होते हैं। कौन होते हैं? Bank. Aadhaar user agency A U A. फिर आता है आपका A S A, Aadhaar sorry authentication service agency, agency that has secured lease line connection with C I D R. तो यहाँ पर ए एस ए जो होता है, ऑथेंटिकेशन सर्वर एजेंसी कौन होता है? जिसका सी I D R के साथ में लीज लाइन का कनेक्शन आया हुआ है, नेटवर्क कनेक्टिविटी जिसकी जुड़ी हुई है सी I D R के साथ में। अभी सी I D R क्या होता है हमने देखा था, यहाँ पर सेंट्रल आइडेंटिटी डेटा रिपोजिटरी के साथ में कनेक्शन जुड़ा हुआ है, उसे हम Aadhaar sorry authentication service agency कहेंगे। यहाँ पर एग्जांपल के तौर पर आप एन पी सी आई को मान सकते हैं। N P C I work as A A S A authentication service agency, और ऑथेंटिकेशन यूजर एजेंसी कौन है? बैंक। कौन है? बैंक। बैंक वो एंटिटी है जो कि आपको आधार ऑथेंटिकेशन सर्विस का यूज करके आपको सर्विस प्रोवाइड करती है। आधार ऑथेंटिकेशन सर्विस एजेंसी कौन होती है? जिसका काम है कि वो U I D A I से कांटेक्ट करके आपका ऑथेंटिकेशन का प्रोसेस कंप्लीट करवाए, ठीक है। उसके बाद में आता है यू I D A I, आपको unique identification authority of India मैंने आपको बता ही दिया, ये ऑनलाइन ऑथेंटिकेशन ऑफर करते हैं। सब ए यू ए, जैसे यहाँ पर बैंक थे, आधार ऑथेंटिकेशन यूजर एजेंसी थी, उन्हीं के सब जो है मतलब उनसे जूनियर जो है उनसे जुड़े हुए जो छोटे-छोटे और लोग जुड़े होते हैं उनको जो है सब ऑथेंटिकेशन यूजर एजेंसी कहा जाता है। अब यहाँ पर प्रोसेस देख लीजिए, ये आधार होल्डर है, उसने ऑथेंटिकेशन की रिक्वेस्ट की, एक नंबर पर देखिए ऑथेंटिकेशन की रिक्वेस्ट की, यहाँ पर ऑथेंटिकेशन डिवाइस लगी हुई है, बायोमेट्रिक डिवाइस है, जो भी डिवाइस लगी हुई है। उसके बाद में ये डेटा गया कहाँ पर, A U A authentication user agency, ये आपका बैंक हो गया। बैंक से डेटा गया ए एस ए के पास, किसके पास गया friends? A S A. A S A आपका एन पी सी आई हो गया, एन पी सी आई के पास डेटा गया, उसका लीज लाइन कनेक्शन किसके साथ है? सी I D R है ना, सी I D R के साथ देखिए लीज लाइन का कनेक्शन है उसका। उसने वहाँ पर डेटा वेरीफाई किया, ए एस ए को वापस लौटाया और ए एस ए ने वापस जो है ए यू ए, यानी कि अब ऐसे समझिए यहाँ एक व्यक्ति है, यहाँ बायोमेट्रिक डिवाइस लगी हुई है, ये आपका बैंक है, ये आपका एन पी सी आई है, और एन पी सी आई के बाद में यहाँ पर यू I D I का सी I D R server रखा हुआ है। डेटा यहाँ से आधार, इसने फिंगर लगाई, फिंगर लग करके वो चला गया बैंक के पास, बैंक से गया वो एन पी सी आई के पास, एन पी सी आई से गया सी I D R के पास में, यानी यू I D I के, है ना, सी I D R के पास गया, सी I D R ने वेरिफिकेशन किया, उसको लौटाया किसको, एन पी सी आई को, एन पी सी आई ने वापस उसको बैंक को लौटाया, बैंक ने उठा करके उस बायोमेट्रिक डिवाइस को बताया कि हाँ सब कुछ ठीक है, और ये फाइनली कार्ड होल्डर के बाद में सर्विस की डिलीवरी हो जाती है। तो ये पूरा ऐसा फ्लो चार्ट ऐसे ऐसे चलता है फ्रेंड्स। ओके, क्लियर हो गया I think जो है आपको।
मान लीजिए जो है पैसे विड्रॉल करने हैं, ठीक है, पैसे विड्रॉल करने हैं तो आप क्या करोगे, अपनी फिंगर लगाओगे बायोमेट्रिक डिवाइस पर, फिर वो आपके बैंक में कांटेक्ट करेगा, बैंक से कांटेक्ट होकर के अगर आप सेम बैंक के हैं तो एनपीसीआई पर नहीं जाएगा, अगर दूसरे बैंक के तो एनपीसीआई के पास जाएगा, एनपीसीआई फिर जो है उसको ले जाएगा किसके पास में, सी I D R के पास, सी I D R से वापस आएगा, वापस आपके बैंक में आएगा, सब कुछ वेरीफाई हो जाएगा तो आपको पैसे मिल जाते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस फ्लो है। अभी अगर थोड़ा बहुत नहीं समझ में आया तो आगे दो, दो फिगर्स और हैं फ्रेंड जिनको हम देखेंगे तो आपको और क्लैरिटी बढ़ जाएगी। अब हम बात करेंगे ए ई पी एस में किनका क्या रोल होता है। Role in A E P S, banks station BCs with devices and built up their front end, back end and accounting system for customer. तो बैंक क्या करते हैं, बीसीज अपने पास रखते हैं, डिवाइसेस के साथ में, बायोमेट्रिक डिवाइस के साथ बीसी रखते हैं, उसके लिए उनका जो फ्रंट एंड, बैक एंड और अकाउंटिंग सिस्टम है वो सारा कुछ डेवलप करता है। कौन? बैंक करता है। और यहाँ पर बीसी एजेंट के पास डिवाइस दे दी जाती है। These BCs have and operate the device, जिसे माइक्रो एटीएम कहा जाता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। बीसी जो एजेंट होते हैं उनके पास एक माइक्रो एटीएम एक डिवाइस दे दी जाती है for uploading transaction request from the micro ATM device with fingerprint scanner, ठीक है। तो इनको माइक्रो एटीएम दिए जाते हैं जिसमें फिंगरप्रिंट स्कैनर लगा हुआ होता है, ठीक है, और वहाँ से उस फिंगरप्रिंट स्कैनर की सहायता से वो ट्रांजैक्शन की रिक्वेस्ट करते हैं। On transaction at device bank system sends transaction to NPCI or finger scan for on us transaction. तो अगर इस जो फिंगर स्कैनर है इस पर जब वो थंब रखता है कोई भी कस्टमर, तो थंब रखने के बाद में अगर ऑफ अस ट्रांजैक्शन है, मतलब कहने का मान लीजिए जो ये माइक्रो एटीएम जो डिवाइस है ये एसबीआई की है और जो कस्टमर है वो केनरा बैंक का अगर है मान लेते हैं, ठीक है, अगर वो कस्टमर केनरा बैंक का है तो ऑफ अस ट्रांजैक्शन होगी, तो उस केस में डेटा एनपीसीआई को भेजा जाएगा। और अगर मान लीजिए जो है माइक्रो एटीएम भी एसबीआई का है और जो कस्टमर है वो भी अगर एसबीआई का है तो उस केस में डेटा जो है, जो फिंगर प्रिंट स्कैनर है वो सीधे सीधे बैंक अपने खुद के बैंक से ही कांटेक्ट कर लेता है ऑन अस ट्रांजैक्शन के केस में। मतलब यहाँ एनपीसीआई का रोल खत्म हो जाता है। ये हमने समझा हुआ है फ्रेंड जो है on us transaction off us transaction के बीच में कि कब जो है डेटा दूसरी जगह एनपीसीआई तक जाएगा कब नहीं जाएगा। देखिए जैसे मान लीजिए एसबीआई का अगर डेबिट कार्ड है, एसबीआई का डेबिट कार्ड है और एसबीआई का एटीएम मशीन लगा हुआ है, तो उस केस में किसी और थर्ड पार्टी की जरूरत नहीं। एसबीआई का एटीएम डेबिट कार्ड है, एसबीआई का एटीएम है, एसबीआई का सीबीएस सर्वर है, आपस में सारे कनेक्ट हो गए स्विच के थ्रू और बात खत्म हो जाती है। लेकिन अगर एसबीआई का कार्ड ना हो करके मान लीजिए जो है एचडीएफसी का कार्ड है, एचडीएफसी का कार्ड है, एटीएम मशीन एसबीआई की है, तो इस केस में एस एसबीआई का जो एटीएम मशीन है उसको नहीं पता है कि एचडीएफसी वाले बैंक के खाते में कितना पैसा है, तो उस केस में इसको ज़रूरत पड़ती है एनपीसीआई के थ्रू जा करके एनपीसीआई से कांटेक्ट करेगा, एनपीसीआई बताएगा एचडीएफसी के स्विच से कनेक्ट करके कि एचडीएफसी के खाते में कितना पैसा है कितना नहीं है। तो वही बात यहाँ पर कही, जो यहाँ पर ये आपको बताया जा रहा है फ्रेंड, जो है मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ऑफ अस ट्रांजेक्शन के केस में डेटा आपका एनपीसीआई भेजा जा रहा है। क्यों? क्योंकि दूसरे बैंक का कस्टमर है तो हमको नहीं पता ना उसके खाते में कितना पैसा, तो एनपीसीआई से ही हम पता करवाते हैं। और अगर हमारे ऑनर्स ट्रांजेक्शन हमारे खुद के बैंक का कस्टमर है तो फिंगरप्रिंट स्कैन किया और मैच हो गया, और उस, क्योंकि हमारे पास सारा डेटा है उसका, हमारे बैंक का कस्टमर उसका फिंगरप्रिंट का डेटा हम जो है सी I D R से मैच करवा लेंगे और सी बी एस उसका एक्सेस हो जाएगा और हमें पता चलेगा कितना खाते में पैसा है, हम पैसा उसको वापस दे देंगे। Banks are in the role of authentication user agency. तो यहाँ बैंकों का रोल जो होता है वो क्या होता है, ए यू ए का होता है, ऑथेंटिकेशन यूजर एजेंसी का रोल होता है। एन पी सी आई जो है आपका ए एस ए का काम करती है, किसका, ऑथेंटिकेशन सर्विस एजेंसी का काम करती है, और साथ ही साथ K Y C service agency K S A का भी काम करती है। That is they receive data from the bank, send it to U I D, send back the response to bank as per transaction flow to sender or the customer account maintaining the maintaining with the bank. ठीक है, तो एन पी सी आई यहाँ पर ए एस ए का काम करता है, ऑथेंटिकेशन सर्विस एजेंसी का काम करता है। यानी कि ये क्या करते हैं, बैंक से डेटा रिसीव करते हैं। यानी बैंक जो है, देखो यहाँ बैंक क्या हो गया आपका, ए यू ए हो गया, ऑथेंटिकेशन यूजर एजेंसी हो गई। यानी बैंक में कस्टमर गया, उसने अपने बायोमेट्रिक पर थंब लगाए, थंब लगाने के बाद वो डेटा कहाँ जाता है, बैंक से डेटा रिसीव होता है किसके पास में, एन पी सी आई के पास में, है ना, जो कि ए एस ए का काम कर रहा है, ऑथेंटिकेशन सर्विस एजेंसी का। ये डेटा क्या करेगा, ए एस ए क्या करेगा, एन पी सी आई क्या करेगा, ये डेटा जो है यूनिक आइडेंटिफिकेशन इंडिया को भेज देगा, वो मैच करवाएगा, जो रिस्पांस आएगा उसको वापस बैंक को भेज देता है। एन पी सी आई का ये रोल होता है फ्रेंड्स। ओके, तो ये हमने काफ़ी यहाँ पर बातें करी फ्रेंड्स, देखिए इसके बारे में। आधार ऑथेंटिकेशन प्रोसेस में आपने ये जान लिया, आधार नंबर और ओटीपी वगैरह भेजते हैं, वो जाता है सी I D R के पास में। सी I D R देखता है अगर मैच कर रहा है तो यस रिटर्न कर देता है, अगर नहीं मैच कर रहा है तो नो रिटर्न करता है, सिर्फ यस या नो ही रिटर्न होकर के आता है। आधार होल्डर कोई भी रेजिडेंट है जिसका आधार कार्ड बना हो, ऑथेंटिकेशन डिवाइस वो डिवाइस होती है जिस जो जिसके थ्रू आप जो है अपना, जिस पर आप थंब वगैरह या फिर जो है फिंगर वगैरह लगाते हैं, वो ऑथेंटिकेशन डिवाइस हो गई। ऑथेंटिकेशन यूजर एजेंसी होती है वो एजेंसी जो कि मतलब आपको ऑथेंटिकेशन करने के कर हो जाने मतलब करेंगे, अगर आप ऑथेंटिकेट करेंगे तो सर्विस प्रोवाइड करती है। उसके बाद में आता है ऑथेंटिकेशन सर्विस एजेंसी, ये वो एजेंसी है जिसका जो है U U I D A I के साथ में सी I D R के साथ जो उनकी सेंट्रल रिपोजिटरी है आपकी आइडेंटिफिकेशन की, उसके साथ जो कनेक्शन लीज लाइन कनेक्शन होता है वो उस एजेंसी को ए एस ए कहते हैं। U I D A I आपको ऑथेंटिकेशन सर्विस प्रोवाइड करती है, और जो ए यू ए होते हैं ऑथेंटिकेशन यूजर एजेंसी जो बैंक वगैरह होते हैं उनके सब पार्ट भी होते हैं, तो उनको सब ए यू ए बोला जाता है। ए यू ए ध्यान रखेंगे बैंक होता है और ए एस ए आपका एन पी सी आई होता है। अगर इतनी बात ध्यान रखेंगे तो ज़्यादातर ये चार्ट आपको क्लियर हो जाता है। रोल में हमने बात की जो है किसका क्या रोल होता है, तो जो बी सी एजेंट होते हैं उनको डिवाइस दे दी जाती है, उस डिवाइस को माइक्रो ए टी एम कहा जाता है और उसके साथ फिंगरप्रिंट स्कैनर लगे होते हैं। यहाँ पर दोनों तरीके की ट्रांजेक्शन होती हैं, अगर ऑन अस ट्रांजेक्शन है तो फिंगरप्रिंट स्कैनर से काम चल जाता है और जो है डेटा लोकली वेरीफाई होकर के पैसे मिल जाते हैं, और अगर ऑफ अस ट्रांजेक्शन है तो वो डेटा जो है फिंगर, यहाँ पर भी फिंगर कैप्चर होगी लेकिन डेटा एन पी सी आई के पास भी जाता है। अभी हम इसको चार्ट के थ्रू भी समझ लेंगे। बैंक यहाँ पर किसका रोल अदा करते हैं? ए यू ए का, ऑथेंटिकेशन यूजर एजेंसी। और एन पी सी आई क्या काम करता है? A S A authentication service agency का, साथ ही साथ में के वाई सी सर्विस एजेंसी का भी काम करते हैं। इसमें क्या होता है कि ये बैंकों से डेटा रिसीव करते हैं। कौन? एन पी सी आई या ए एस ए बैंकों से डेटा रिसीव करते हैं, उसको यू आई डी के पास भेजते हैं, यू आई डी से जो रिस्पांस मिलता है उसको वापस बैंक के पास भेज देते हैं। अब आता है A E P S inter bank transaction, Aadhaar enabled payment system inter bank. Inter bank का फ्रेंड्स मतलब होता है दो बैंकों के बीच में, है ना। ये बैंक ए हो गया, ये बैंक बी हो गया, इसके बीच में जब ट्रांजेक्शन होगी तो उसे इंटर बैंक ट्रांजेक्शन कहेंगे। अभी हम आगे जो है इंट्रा बैंक भी देखेंगे। इंट्रा बैंक का मतलब होता है फ्रेंड विद इन बैंक, है ना, एक ही बैंक है, दो बैंक यहाँ पर इन्वॉल्व नहीं होते, तो इसे इंट्रा बैंक ट्रांजेक्शन कह देते हैं। तो इंटर बैंक ट्रांजेक्शन का जो है फ्लो चार्ट देखते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस चार्ट दिया हुआ है फ्रेंड जो है inter bank transaction, A E P S inter bank transaction के लिए। यहाँ पर देखिए इनपुट क्या क्या ज़रूरत होती है, आधार नंबर चाहिए, कितना पैसा निकालना है और फिंगरप्रिंट जो है का डेटा चाहिए होता है। यही है आपका माइक्रो एटीएम जो डिवाइस है ना, यहाँ पर वो बायोमेट्रिक डिवाइस अलग से लगी होती है, उसमें आपको फिंगर अपना रखना होता है। ऑथेंटिकेशन जो है यू I D I के द्वारा किया जाता है और स्विचिंग, क्लियरिंग और सेटलमेंट का सारा काम एन पी सी आई के द्वारा देखा जाता है। थोड़ा ध्यान रखिएगा इस बात को। सिर्फ ऑथेंटिकेशन, आधार ऑथेंटिकेशन का काम U I D A I करता है, बाकी स्विचिंग, क्लियरिंग, सेटलमेंट ये सारे काम जो है एन पी सी आई के द्वारा टेक केयर किए जाते हैं। अब पूरा स्टेप्स यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखिए एक नंबर एक है, कोई भी कस्टमर आया, उसने अपना जो है आधार नंबर बताया, पाँच हज़ार रुपये इंटर करवाए और अपना फिंगर रख दिया, तो ये जाएगा कहाँ पर? Acquirer banks financial inclusion switch के पास। एक्वायरर बैंक कौन सा बैंक होता है फ्रेंड? जैसे अगर एस बी आई का ये ये जो मशीन है एस बी आई की है और यहाँ पर किसी और बैंक का ए टी एम मतलब कस्टमर अगर आता है, क्योंकि उसे फिंगर लगाना तो कोई और बैंक का कस्टमर आता है, तो उस केस में ये एस बी आई जो है एक्वायरर बैंक हो जाता है, एक्वायर कर रहा है, मतलब ये पैसा कमा रहा है एक तरीके से आप कह सकते हैं, ठीक है। इशूअर कौन होता है? इशूअर बैंक फ्रेंड्स वो बैंक होता है जिस जिसका अकाउंट है, जिसका खाता है या जिसका डेबिट कार्ड है, उसे इशूअर बैंक कहते हैं। एक्वायरर बैंक किसे कहते हैं? जिसकी एटीएम मशीन लगी हुई है, जिसका जो है माइक्रो एटीएम है, उसे एक्वायरर बैंक कह देते हैं। तो यहाँ पर कस्टमर ने जब फिंगर लगाया तो वो चाह कहाँ चला गया? एक्वायरर बैंक के स्विच पर चला गया। एक्वायरर बैंक के स्विच ने फिर कांटेक्ट किया एनपीसीआई के सेंट्रल स्विच से, आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम का जो स्विच है उसके पास गया, एनपीसीआई के पास गया। अब चूंकि उसने फिंगर लगाई हुई है तो यहाँ पर जो है U I D A I का रोल आ जाता है। तीसरे स्टेप में क्या होगा, data U I D I को भेजा जाएगा कि आप ये जो कस्टमर ने फिंगर लगाया हुआ है, थंब लगाया हुआ है, वो मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है। चौथे स्टेप में U I D I confirm करेगा कि हाँ फिंगर्स मैच हो रहे हैं। अगर मैच हो रहे हैं तो पाँचवें स्टेप पर जाएंगे, अगर मैच नहीं हो रहे हैं तो यहीं पर ही ट्रांजेक्शन डिक्लाइन हो जाएगी कि आधार डिटेल्स not match, ठीक है। अब अगर मान लीजिए डेटा मैच हो रहा है तो पाँचवें स्टेप पर जाएंगे तो यहाँ पर ईश्वर बैंक के स्विच से कांटेक्ट किया जाएगा। अब यहाँ पर एक्वायरर बैंक का स्विच था, मान लीजिए एसबीआई की आ, मशीन है ये और कस्टमर एचडीएफसी का है, ठीक है, एचडीएफसी का कस्टमर है, तो एसबीआई, एसबीआई के स्विच से कहाँ गया, एनपीसीआई के स्विच पर, एनपीसीआई के स्विच से यूआईडीएआई को कांटेक्ट किया गया, यूआईडीएआई के कांटेक्ट से आए, अब गया ईश्वर बैंक के स्विच यानी कि एचडीएफसी के स्विच पर चला गया। एचडीएफसी के स्विच पर जब पहुंचा तो क्योंकि कस्टमर एचडीएफसी का है तो एचडीएफसी का स्विच से एचडीएफसी का सीबीएस एक्सेस किया गया। वहाँ पर देखा गया खाते में पाँच हज़ार रुपये हैं, तो वो अगर हैं तो सीबीएस से रिस्पांस है किसको, एचडीएफसी के स्विच को। एचडीएफसी के स्विच ने बताया किसको, एनपीसीआई के स्विच को। एनपीसीआई के स्विच ने बताया एक्वायरर बैंक एसबीआई के स्विच को कि हाँ पैसे हैं। एंड then यहाँ पर फाइनली इस, इस मशीन को बताया गया कि आप पैसे विड्रॉ करवा सकते हैं, कोई इशू नहीं है। ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो जाती है। फिर उस बीसी एजेंट के बाद नगद पैसा रखा होता है वो अलग से, इस मशीन में कहीं पैसा नहीं होता है, वो अलग से रखे होता है, वो पैसा उठा करके दे देता है और सीबीएस में एंट्री हो जाती है। ये है फ्रेंड जो है जब इंटर, इंटर बैंक जो है आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम की इंटर बैंक ट्रांजैक्शन होती है, यानी इंटर बैंक मतलब डिफरेंट बैंकों के बीच में, मशीन एसबीआई की थी और जो है जो कस्टमर था वो एचडीएफसी का था, उस केस का हमने यहाँ पर जिक्र किया हुआ है। अब उसके बाद में एक अलग केस देखते हैं, इंट्रा बैंक ट्रांजैक्शन की हम यहाँ बात करेंगे। इंट्रा बैंक का मतलब एक ही बैंक है, यहाँ पर जो ये एसबीआई की मशीन थी तो एसबीआई मशीन है और एसबीआई का ही जो है मतलब वो कस्टमर है, उस केस में क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए अलग अलग जो है, अ, अ, बैंक का जिक्र ख़त्म हो गया। देखिए यहाँ क्या हो रहा है, स्टेप एक में कस्टमर आया, उसने अपना फिंगर लगाया, वो कहाँ गया, बैंक के आधार इनेबल्ड पेमेंट स्विच पर चला गया, यानी उस बैंक जिस बैंक का है उसके बैंक के स्विच पर चला गया। स्टेप नंबर एक कंप्लीट हुआ, बैंक के पास गया, बैंक ने क्या किया, अब बैंक को ये ज़रूरी है कि चूंकि कस्टमर ने थंब लगाया हुआ है, उस थंब का कंफर्मेशन कि मतलब कस्टमर ने सही जो कस्टमर है उसका थंब मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है, इसके लिए कोई डेटा अवेलेबल नहीं है बैंक के पास। ये डेटा किसके पास है, यूआईडीएआई के पास में। तो इसका मतलब हुआ कि बैंक को यूआईडीएआई तक पहुंचना पड़ेगा, यूआईडीएआई तक डायरेक्ट नहीं पहुंच सकते। कैसे पहुंचेंगे, एनपीसीआई के सेंट्रल स्विच से पहुंच सकते हैं। तो बैंक ने क्या किया, ये बात मैच करने के लिए जो कस्टमर ने थंब लगाया है, फिंगर लगाया है, वो मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है, उसके लिए डेटा एनपीसीआई के स्विच को भेजा। एनपीसीआई के स्विच ने यूआईडीएआई को भेजा, यूआईडीएआई ने मैच किया और डेटा अगर मैच हो गया तो फिर वहाँ से रिस्पांस लौटा चौथे स्टेप में। पाँचवें स्टेप में इसको बैंक के स्विच को बता दिया गया कि हाँ डेटा मैच कर रहा है, क्योंकि यूआईडी ने कंफर्म कर दिया कि हाँ डाटा मैच कर रहा है। अब जब ये पाँचवें स्टेप इसने कंफर्म किया तो छठवें स्टेप पर अब बैंक जो है सीबीएस में कांटेक्ट करेगा। जब ये कंफर्म हो गया कि हाँ कस्टमर हमारा ऑथेंटिक है, उसका बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन कंफर्म है, उस केस में अब ये सीबीएस से कांटेक्ट करेगा कि, कि इस कस्टमर खाते में पाँच हज़ार रुपये हैं। यदि पाँच हज़ार रुपये हैं तो सातवें स्टेप पर रिटर्न आएगा स्विच के पास कि हाँ खाते में पैसे आप इसे अलाउ कर दीजिए। आठवें स्टेप पर स्विच इन्फॉर्म करेगा इस इस माइक्रो एटीएम मशीन को कि ओके ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल है, कोई दिक्कत नहीं। फिर वो क्या करेगा, जो बीसी बिजनेस करस्पॉन्डेंट एजेंट है वो अपने बैग से पैसे निकालेगा और कस्टमर को दे देता है। तो देखिए ये है इंटर इंट्रा बैंक, यहाँ पर ये गलत इन्होंने फ्रेंड्स लिखा हुआ है, ये intra bank transaction inter bank transaction नहीं है, क्योंकि यहाँ कोई और बैंक का रोल नहीं है। देखिए इंटर बैंक ट्रांजैक्शन ये है, यहाँ पर देखिए आप, यहाँ पर दो बैंक इन्वॉल्व हो गए हैं, एक एक्वायरर बैंक जिसकी माइक्रो एटीएम है और एक इश्यूअर बैंक जिसका कस्टमर है, राइट। तो यहाँ दो, दो, दो जो है बैंक इन्वॉल्व हैं, ये इंटर बैंक ट्रांजैक्शन है। लेकिन यहाँ पर अगर आप नोटिस करो तो ये, ये चीज़ गायब है उसमें, बस अगले वाले फिगर में इसका रोल नहीं है, वो सारा कुछ यहीं पर ही निपट जा रहा है फ्रेंड्स, ओके। तो यही है इंटर बैंक और इंट्रा बैंक का पूरा फ्लो चार्ट आपको समझ में आ गया होगा, कोई ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं है। पहला स्टेप क्या है, आ, कस्टमर आया, उसने पाँच हज़ार रुपये डाले, आधार नंबर लिखाया, अपना आधार नंबर डाला, अकाउंट अमाउंट डाला और अपना फिंगर लगाया। उसके बाद वो डेटा गया किसके पास में, बैंक के आधार इनेबल पेमेंट स्विच के पास में। स्विच अब चूंकि वो बैंक के पास कोई ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है कि ये कन्फर्म कर पाए कि जो कस्टमर ने फिंगर लगाई है वो मैच करे उसके आधार से या नहीं, तो उसके लिए बैंक को कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा यू I D I के साथ। लेकिन यू I D I के साथ सीधे डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं किया सकता है, क्योंकि बैंक क्या होते हैं, ए यू ए होते हैं, है ना, ऑथेंटिकेशन यूजर एजेंसी होते हैं। और जबकि डेडिकेटेड लीज लाइन किसके साथ कनेक्ट है, एन पी सी आई के साथ, मैंने बताया नहीं था, ए एस ए के साथ। ऑथेंटिकेशन सर्विस एजेंसी जो होती है उसका जो है यू I D के सी I S D के साथ सीधा कॉन्टैक्ट है। अभी पहले मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है इस चीज़ को। तो उस केस में क्या होगा कि बैंक कॉन्टैक्ट करेगा किसके साथ, एन पी सी आई के स्विच से, N P C I contact करेगा यू I D I से। अगर डेटा कंफर्म होता है वहाँ से कि हाँ मैच कर रहा है आधार, जो आधार में फिंगर लगी है और जो आधार नंबर डाला है वो दोनों मैच कर रहे हैं, तो ये कंफर्मेशन भेजी जाएगी बैंक के स्विच को। अब बैंक कंफर्म है कि हाँ सब कुछ मैच कर रहा है, तो वो कॉन्टैक्ट करेगा सी बी एस से। सी बी एस में अगर बैलेंस दिखाएगा कि खाते में पैसे हैं विड्रॉल करने लायक, तो वो कंफर्म करेगा फिर से स्विच को, और स्विच जो है अलाउ करेगा उस बायोमेट, ये जो आपकी मशीन है, माइक्रो एटीएम है, इसको अलाउ करेगा कि ओके आप पैसे विड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया पूरा प्रोसेस फ्लो फ्रेंड्स जो है आपका इंटर बैंक और इंट्रा बैंक दोनों कॉन्सेप्ट हमने यहाँ पर समझ लिए हैं। The A S A authentication service agency is connected to U I D by lease line. मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो ऑथेंटिकेशन सर्विस एजेंसी होती है वो सीधे यू I D के साथ में आधार लीज लाइन से कनेक्टेड होती हैं। Similarly A U A authentication user agency जो होती हैं वो ए एस ए से कनेक्टेड होती है ना, यानी पहले बैंक होगा, बैंक से फिर एन पी सी आई होगा, वही ना, यहाँ बैंक है, यहाँ एन पी सी आई है। बैंक आपका होता है ए यू ए और ये कनेक्टेड होता है ए एस ए से, और ए एस ए कनेक्टेड होता है फ्रेंड्स किससे, लीज लाइन के थ्रू you I D के सी I S D से कनेक्टेड होता है, सेंट्रल आइडेंटिफिकेशन है ना, सी I S D का फुल फॉर्म भी याद नहीं आ रहा, देख लीजिएगा फ्रेंड जो है पूछा जाता है, ठीक है। उसके बाद में there can also be sub A U A, यानी ऑथेंटिकेशन यूजर एजेंसी के अलावा सब एजेंसीज भी हो सकती हैं। Agency B C organisation with their system collecting the authentication data from field devices and exchanging with the bank. मतलब कहने का यहाँ पर ए एस ए जो है यू I D के साथ लीज लाइन से कनेक्टेड है और A U A A S A से कनेक्टेड होते हैं। फुल फॉर्म आपको पता होगा, Authentication user agency, authentication service agency, okay. और इनके सब पार्ट भी होते हैं, यानी सब ए यू ए भी होते हैं, ज़्यादा कुछ डिटेल में नहीं जाना है। एन पी सी आई जो है A S A authentication service agency का काम करता है। ये ऑफर करता है customer authentication gateway service to banks and non banking financial companies, ठीक है। तो ए एस ए क्या करता है, एन पी सी आई का जो ए एस ए होता है ये ऑफर करता है कस्टमर ऑथेंटिकेशन गेटवे सर्विसेज बैंकों को और नॉन बैंक फाइनेंशियल कंपनी को, as also clearing and settlement activity for of us, ठीक है। यहाँ पर सेटलमेंट और क्लियरिंग, अ, जो है एक्टिविटी के लिए सर्विसेज प्रोवाइड करता है ऑफ अस ट्रांजेक्शन के लिए, और A E P S D M S dispute management system to handle inter bank dispute, ठीक है। तो एन पी सी आई मतलब काफ़ी सारे यहाँ पर काम करता है एक तरीके से। ये जो है ए एस ए का काम करता है, ऑथेंटिकेशन सर्विस एजेंसी का काम करता है, ये आधार ऑथेंटिकेशन का गेटवे जो है प्रोवाइड करता है बैंकों को और नॉन बैंकिंग कंपनीज को, ठीक है। इसके साथ साथ क्लियरिंग और सेटलमेंट एक्टिविटीज़ में भी जो है हेल्प करता है एन पी सी आई, जो कि ऑफ ट्रांजैक्शंस होती हैं। और A E P S D M S जो है वो भी प्रोवाइड करता है कौन, N P C I dispute management system, ये इंटर बैंक डिस्प्यूट्स को हैंडल करने में काम आते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहीं पर हमारा ये लेक्चर जो है ख़त्म होता है। आई होप आपको पसंद आया होगा। Thank you so much.